में जो भी है, जैसा भी है, उसको आप ग्रहण करेंगे। मित्रों देखिए, मणिपुर चक्र जो है ये हमारा मणिपुर चक्र है। इसके जो रूप हैं, इसके जो स्थान हैं, वो मैं आपको एक बार ही बता देता हूँ। साथियों, ये नाम इसका मणिपुर चक्र है, स्थान नाभि, ये नाभि में स्थित है। नाभि हमारा शरीर का केंद्र भी है और नाभि को बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त है हमारे शरीर में, और सारे शरीर का संचार जो करती है वो नाभि ही करती है। नाभि से ही हमारे पूरे शरीर में रक्त जाता है, इसी से ही वायु जाती है, इसी से ही हमारे अग्नि का संचार होता है, पित्त का संचार होता है। साथियों, इसकी पंखुड़ी जो है दस हैं, वर्ण इसका पीला है, ये आपने देखा पीला इसका वर्ण है। जो पीले का मतलब क्या है, जैसे सूर्य खुद जल के पूरे संसार को ऊर्जा देता है, पूरे संसार को रोशन करता है। साथियों, संसार में रंग से, रूप से व्यक्ति का अंदाजा लगाया जाता है अधिकतर कि ये किस कार्य को करते होंगे, इसकी प्रवृत्ति क्या है, इसका स्वभाव कैसा होगा। तो साथियों, जैसे ये भगवा है, ऐसे ही ये भगवा भी खुद के जितने भी इसके मन के अंदर इसकी तमन्नाएं हैं, इसकी लालसाएं हैं, इसकी जिज्ञासाएं हैं, उन सबको शांत करके और परमपिता परमात्मा की राह में काम करते हैं लोग। भगवे को धारण करने का भी एक बहुत बड़ा लोगों के ऊपर परमात्मा की दया है। उन ऋषियों को बार बार नमन है जिन्होंने इस भगवे के ऊपर अपने सब कुछ लुटा के और समाज को सब कुछ दिया। साथियों, जो इसका इस जो रंग है, ये जो सुनहरी जो रंग है, जो जो केसरिया रंग है, भगवा जो रंग है, इसका हल्का पीला जो रंग है, ये इस बात का प्रतीक है कि पूरे शरीर को आपके सभी ऊर्जाएं प्रदान करता है और सभी खुशियां प्रदान करता है। साथियों, इसका जो लोक है स्वयं है, क्योंकि ये मध्य हमारे क्षेत्र में है, और इसका जो तत्व है वो अग्नि है, क्योंकि अग्नि वही बात आ गई, जैसे इसका जो कलर है वो हमारे अग्नि का भी कलर वही है। अग्नि भी हमारी क्या करती है कि सब कुछ भक्ष, अग्नि जो है वो सर्वभक्षक है। अग्नि को आप अगर अग्नि तीव्र है तो जल थोड़ा फेंकते हैं तो जल को भी सुहा कर देती है। अगर आप अग्नि के अंदर अच्छे अच्छे पकवान डालते हैं तो उसको भी सुहा कर देती हैं। और जो आप हवन की जो समिधाएं हैं, आप हवन की समिधा को डालते हैं उसको भी सुहा कर देती है। और कितने लोग आपने देखे होंगे जो अभागे लोग हैं, जो संसार में जिनको अपने विषय में कुछ पता ही नहीं, तो कितने लोग जीवों को भून भून के भी इसी में खाते हैं, वो भी अग्नि का ही स्वभाव है। लोगों को भरण पोषण के लिए उदर की पूर्ति के लिए, पेट भरने के लिए जो पाक विधि से हमारा भोजन गुजरता है तो वो भी अग्नि के द्वारा ही गुजरता है और वो जो भक्षण उसका है तो अग्नि से ही है। साथियों, हमारे उदर के अंदर जो अग्नि है वो भी हमारे मणिपुर चक्र का ही एक भाग है, एक रूप है। साथियों, उसके बाद फिर इसका बीज जो आता है, इसका बीज आता है रंग। रंग जो बीज है, देखिए बहुत छोटा सा है, बिल्कुल सादा है, सरल है, कोई भी इसको उच्चारण कर सकता है। साथियों, इसका जो रंग है, जो बीज है, ये रंग, इसका उच्चारण मैंने आपको पहले वीडियो में भी बताया था, लेकिन जिन साधकों ने वो नहीं देख पाए या उन तक वो वीडियो नहीं पहुंचा, तो मैं एक बारी इसमें इसका उच्चारण आपको और बता देता हूँ। आप थोड़ा सा इसको, अगर कोई मेरी त्रुटि हो तो उसको क्षमा करना, अगर आपको अच्छा लगे तो जरूर धारण करना। साधकों, मैंने आपके सामने उच्चारण रखा है, इसका एक भेद है, इसका एक कारण है उच्चारण रखने का। मैं ऐसे भी आपको बता सकता था, लेकिन इसका एक बहुत बड़ा कारण है आपके सामने रखने का। साथियों, लोग इसको रम उच्चारण करते हैं, जो ये अनुस्वार है इसको माँ की जगह बोलते हैं, इसको माँ का उच्चारण करते हैं अनुस्वार का, जिसमें के अनुस्वार का जो उच्चारण होता है वो अंग होता है, अंग का इसमें उच्चारण किया जाता है। तो लोग इसका जब रम उच्चारण करते हैं तो रम का उच्चारण करने से क्या होता है, आपका जो बीज है वो अपने प्रारूप को ग्रहण नहीं करता और उस देव को प्राप्त नहीं होता। साथियों, ये बहुत बड़ा यहाँ पे लोग भूल करते हैं, बहुत बड़ी लोग एक त्रुटि कर देते हैं कि इसको रम बोलते हैं। रम नहीं, इसको रंग बोला जाएगा, रंग। और ये अग्नि का बीज है।
अग्नि का बीज है ये। मित्रों देखिए, मैं तो कुछ भी नहीं हूं, आपको बार बार कहता हूं, मेरे पास कोई सामर्थ्य नहीं है और मैं सामर्थ्यवान बनना भी नहीं चाहता। कई लोग कहते हैं बाबा जी हमें धन चाहिए, हम अपने चक्र जगा के धन की प्राप्ति करना चाहते हैं। साथियों देखिए, ये बिल्कुल मिथक है, ये कोरी लालसा है और मैं तो किसी को भी नहीं कहूंगा और ना ही मैंने ऐसा देखा, क्योंकि मेरे जो गुरुजी हैं वो हिमालय में वास करते हैं और अपनी इच्छा से ही आते, इच्छा से ही जाते हैं, अपनी इच्छा से आते, इच्छा से जाते हैं वो। और साथियों पता नहीं कितने वर्ष उनकी उम्र है, मुझे तो ये भी नहीं पता। और साथियों उनका जो खान पान है, मैं आपको बताऊं, वो अन्न कभी नहीं लेते। एक छोटी सी एक चादर होती है बहुत बारीक सी, उसी को लपेटे रहते हैं, नंगे पैर रहते हैं। कोई उनके अंदर कोई मैंने देखा ही नहीं, सभी शक्तियों के मालिक हैं, लेकिन मैंने कभी धन को उनके उनको कोली भरते देखा नहीं है। साथियों धन की लालसा करके अगर आप साधना करते हैं, चक्रों को जगाने की कोशिश करते हैं, या फिर जो गुरु यूट्यूब पे बैठे हुए या अदर आश्रमों में बैठे हुए गुरु आपको कहते हैं आप ये चक्र जगा लीजिए, इतना धन आ जाएगा, ये हो जाएगा। साथियों देखो, मैं तो उस पक्ष में हूं नहीं और ना मेरे बस में ये बात है। मैंने कभी नहीं देखा कि आपके चक्र जागने जागृत करने से आप धन के ढेर पे बैठ गए हों और सारी दुनिया के आप मालिक हो गए हों। <coughs> सॉरी साथियों, मैं नहीं इस बात को कह सकता और कोई भी साधक इस बात की लालसा लेके मेरे पास बिल्कुल भी ना कमेंट करे, बिल्कुल भी ना आए कि भाई मैं वो आपको धन दिलवा दूंगा, क्योंकि मैं तो खुद धनहीन हूं और मैंने धन की अभिलाषा भी कभी नहीं की। साथियों आप देख रहे हो मेरे पास में कोई स्टूडियो नहीं है, ना मैं यूट्यूबर हूं, ना ही मेरे पास में कोई इतना बड़ा सामर्थ्य है, लेकिन आपकी प्रेरणा से, आप सबकी प्रेरणा से जो साधना का मार्ग मुझे गुरुजी से मिला, क्योंकि साधना जो है साथियों वो धन से, माया से दूर है। देखिए जो रंग बीज है, मैंने क्या कहा, ये सब सर्वभक्षक है। जैसे ये रंग सर्व सर्वभक्षक है, सभी दुखों का आपकी नाभि केंद्र जो है वो अगर सही तरीके से वो संचार है और वो उसका सभी कार्य सुचारू रूप से है, तो वो सभी रोगों का भक्षण कर जाती है। ना आपको गैस बनेगी, ना कब्ज रहेगी, ना वायु के दोष होंगे, ना पित्त के दोष होंगे। ऐसे ही साधना जो है सर्वभक्षक है, ये आपके सभी दुखों का भक्षण कर लेती है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप राजा हो जाएंगे। राजा तो आप परमात्मा की दया से होंगे, जैसे जैसे आपकी साधना चलेगी ऐसे ऐसे आप ऊपर चलेंगे। लेकिन आप अगर व्यापार करना चाहते हैं, आप सोचे कि मैं व्यापार करूं, मैं अपने चक्रों को जगा लूं और मैं व्यापारी बन जाऊं। आपने देखा आज इतने बड़े-बड़े चक्र जगाने वाले लोग बैठे हुए हैं, ये तो मुझे नहीं पता उनके चक्र जागृत हैं या नहीं है, ये तो प्रभु जाने या वो जाने। लेकिन साथियों मुझे इतना पता है कि अगर आपके, आप इस लालसा से चक्र जगाना चाहते हैं कि मैं धन के गठड़ी बांधूं, तो मुझे नहीं लगता आपका कोई भी चक्र जागृत होगा, नहीं होगा। जिन लोगों के आप बड़े-बड़े आश्रम बनाए बैठे हैं, बड़े-बड़े लोग डींगे मारते हैं, बड़े-बड़े लोग बातें करते हैं और वो कहते हैं हमारे चक्र जागृत हैं। चक्र जागृत अगर होते तो वो धन की कोड़ी भर के धन के ऊपर नाग बन के नहीं बैठते। उनके पास में ये बात तो जरूर होगी है कि धन कमाने के उनके पास में तरीके आगे हैं, धन, धन कमाने के लोगों को कैसे अपनी बातों में लाके उनसे धन लिया जाए, ये बातें तो उनके पास आ गई है। उनके चक्र जागृत है या नहीं है, क्योंकि जिस दिन आपके चक्र जागृत हो जाएंगे उस दिन आपको धन की लालसा रहेगी नहीं। क्योंकि महात्मा बुद्ध राजा होते हुए साधना मार्ग पर गए और धन को छोड़ दिया, ये आप जानते हैं सब। आप ये सब जानते हैं कि महात्मा बुद्ध राजा का बेटा था सिद्धार्थ, और उन्होंने सारा धन त्याग के और वो साधना मार्ग पे चले गए, योग को अपना लिया उन्होंने, योगी तो थे वो। उसके बाद गुरु नानक देव, मैं श्रद्धा से नमन करता हूं उनको। गुरु नानक देव वो बहुत बड़े घर के, बहुत ही अच्छा घर था उनका, बहुत बड़ा उनका परिवार था, बहुत अच्छा उनका परिवार था, धनी परिवार था। और जब उनके पिता ने उनको एक दिन दुकान पे भेज दिया, और जब वो तेरह पे आए, तेरह की गिनती तक जब वो, वो कहने लगे तेरह ही तेरह, तेरह ही तेरह, वहां से उन्होंने तेरह ही तेरह कर दिया, अपना कुछ रखा ही नहीं। उसके बाद भगवान राम राजा के बेटे हुए होते हुए और अपने पिता की मर्यादा के लिए, वचन के मर्यादा के लिए जंगल में चले गए और कभी धन की लालसा नहीं की, राज की लालसा नहीं। चारों भाइयों में से किसी ने राज की लालसा नहीं की, धन की लालसा नहीं की। साथियों, राजा हरिश्चंद्र, राजा हरिश्चंद्र ने अपने वचन के लिए, अपनी मर्यादा के लिए राजपाट को त्याग दिया, बेटे को, पत्नी को, खुद को काशी जी में जाके सबको बेच दिया। अगर धनी सर्वोपरि होता तो वो उस मार्ग पे नहीं जाते। ये सब साधना के मार्ग हैं, ये सब योग है जो इन लोगों ने आपके सामने रखा। ऋषभ देव, जो हमारे जड़ भरत कहे जाते हैं, कभी उन्होंने धन का लालच नहीं किया और अवधूत बने रहे, राजा को शिष्य बना लिया, उनका राजा शिष्य हो गया। कितने उदाहरण हैं संसार में जिन्होंने धन का त्याग करके साधना को अपनाया। साथियों, धन की लालसा आपको कभी कामयाब होने नहीं देगी। माया और साधना दोनों इकट्ठी कभी नहीं चल सकती। आप माया का महत्व उतना ही रखिए, मालिक इतना दीजिए, जा मैं कुटुंब समाए, मैं भूखा ना रहूँ, अतिथि भूखा ना जाए। परमात्मा आपको भूखा कभी नहीं रखेगा। यूट्यूब पे मैं देखता हूँ, जब भी मुझे मौका मिलता है, समय मिलता है, तो मैं देखता हूँ कि लोग कहते हैं आप ये चक्र जगा लीजिए, आपको ये मिलेगा, ये चक्र जगा लीजिए, ये मिलेगा। साथियों, मैं तो कभी नहीं बोलूँगा, ना मुझे इन चीज़ों का कहीं से कहीं तक भी यकीन है, ना मैं इन चीज़ों पे काम करता। साथियों, जब आपका शरीर निरोग होगा, जब आपका शरीर निरोग होगा तो आप अपने कार्य को स्वतः ही कर सकते हैं। जब आप अपने काम में ध्यान लेंगे तो आपके पास अधिक धन आएगा। जब आपका शरीर निरोग होगा तो आपके, आपका मन कुलालसा में, कुमार्ग पे जाएगा नहीं। और जब कुमार्ग पे आपका मन जाएगा नहीं, आप नशे में जाएँगे नहीं, आप गलत मार्ग पे जाएँगे नहीं, गलत स्त्री से आपका संपर्क होगा नहीं, गलत दोस्तों से आपका संपर्क होगा नहीं, आपका धन स्वतः बढ़ जाएगा। मित्रों, आप साधना को अपनाइए, योग को अपनाइए। बातें होती रहेंगी, अगले भी पार्ट में हम इसी पे बात करेंगे। साथियों, तो इसका जो मैं आपको बताया, इसका जो तत्व है अग्नि है। इस चीज को आप देखिए, जैसे अग्नि सब कुछ को भक्षण कर जाती है, सब कुछ खा लेती है, ऐसे ही समाज में आप सब चीज को अंदर समेट लीजिए और जो भी आपका मान करे कोई तो भी आपके लिए अच्छा, और अपमान करे तो भी अच्छा, सब सब क्या को समेटते जाइए। यही इसका उद्देश्य है अग्नि का। अग्नि इसी तरह से काम करती है जगत में, उसको अच्छा मिले बुरा मिले सबको भक्षण कर जाती। आप भी, आपको अच्छा कोई कहे बुरा कहे, सभी जो आपकी तृष्णाएँ हैं उनका सबका भक्षण कर जाइए, उन सबको अपने अंदर समा लीजिए और आपका उत्थान, जैसे अग्नि का उत्थान होता है, ऐसे धीरे धीरे आपका उत्थान होता जाएगा। इसके बाद दोस्तों, इसका जो यंत्र है वो त्रिकोण है। त्रिकोण का मतलब है कि आपकी जो जड़ें हैं, त्रिकोण जब हम खड़ा करते हैं तो उसके दो पैर नीचे होते हैं, एक पैर ऊपर होता है। साथियों, जब उसका एक पैर ऊपर होता है, दो नीचे होता है, तो उसके, उसका बैलेंस बहुत तकड़ा हो जाता है। वो गिरने से भी नहीं गिरता। आप उसको डिगाएँगे तो डिगेगा नहीं, हिलाएँगे तो हिलेगा नहीं, उसकी जड़ें इतनी मजबूत हो जाती है। ऐसे ही आपकी साधना में जड़ें इतनी मजबूत हो जाएँगी कि आपको कितनी भी आंधियां आए, कितने भी तूफान आए, कोई भी दुख आए, सुख आए, उन सबको आप भोगते हुए, उन सबको धारण करते हुए और आप संसार में आपको कोई साधना मार्ग से डिगाने वाला नहीं होगा। इसलिए इसका जो प्रतीक है वो त्रिकोण यंत्र के रूप में है। साथियों, उसके बाद इसका जो वर्ण है, वो रंग है, वो रक्त है। रक्त जो है वो ये भी एक हमारे सनातन परंपरा में शुभ कार्यों में ही रक्त वर्ण आता है। माता का रक्त वर्ण है, ये शक्ति है, क्योंकि जो शक्ति का जो आपको पता कि शिव और शक्ति, शिव हमारे शक्ति हमारी जो है यहाँ मूलाधार से लेके और सहस्रार पे आती है, तो शिव हमारे यहाँ पे सहस्रार में बैठे हुए हैं, शक्ति हमारी मूलाधार में है। तो शक्ति जो है ये ये धीरे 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 आपके ऊपर की ओर जाती है। ये इसका प्रतीक है। ये जो इसकी कर्मेंद्रिय है, ये पैर है, क्योंकि पैरों के अंदर जो जो वास है वो विष्णु जी का वास बताया गया, यानी कर्मठ विष्णु जी पालन करता है। तो इसके जो पैर हैं वो कर्म, वो हमारे इसका जो कर्मेंद्रिय है वो पैर हैं। पैरों का मतलब है कि संसार के अंदर सेवा करो और अपने कार्यों में लगे रहो। आपके सभी भारों को, जब पैर आपके आपके शरीर का कितना भी भार है, आप अपने ऊपर भी भार अगर लाद के चलते हैं तो भी आप, आपके पैर ही उसको लेके चलते हैं। तो साथियों, इसके जो इसका जो कर्मेंद्रिय है वो पैर है, क्योंकि पैर जो हैं आपके वो संसार के सभी कार्यों को, सभी जितने भी संसार में आप कुछ भी करते हैं तो पैरों के बल से ही करते हैं। पैरों की सहायता के बगैर आप कुछ कर नहीं सकते। आप कहीं पे भी आएंगे, जाएंगे, यात्रा करेंगे, कुछ भी करेंगे, अपने लालन पालन का अगर आप बंदोबस्त करेंगे तो पैरों से चल के ही करेंगे मित्रों। तो इसके जो कर्मेंद्रिय है, इसके पैर हैं, और ये भी सेवा का प्रतीक है, ये भी त्याग का प्रतीक है, क्योंकि पैर आपको हमेशा देते हैं, आपसे लेते कभी कुछ नहीं। आप पैरों की सेवा कभी नहीं करते। आप अपने चेहरे को 20 बार आईने में देखते हैं, लेकिन पैरों को कभी नहीं देखते। पैरों को तो जब ही देखते जब इनमें दर्द शुरू हो जाता है, जब आपकी एड़ियों में दर्द हो जाता है, आपके पंजों में दर्द हो जाता है, आपके घुटनों में दर्द हो जाता है, तब आप पैरों की तरफ देखते हैं। एक मैं यहाँ पे ये भी कहूँगा साथियों, किसी भी समस्या के लिए आप जो है हमारे संस्थान में, किसी भी रोग के लिए संस्थान में संपर्क कर सकते हैं। उसके लिए आपके हमेशा हमारे दरवाजे खुले हैं, जो भी हमसे होगा हम जरूर आपके लिए करेंगे। साथियों, इसके जो ज्ञानेंद्रिय है वो चक्षु हैं। इसकी जो, इस चक्र की जो ज्ञानेंद्रिय है वो चक्षु है। चक्षु क्या है? आंखें। आपने देखा, दृष्टि आपकी पूरे संसार को देखती है। ये प्रतीक है इन चीजों के, मैं जो आपको बता रहा हूं। दृष्टि आपकी पूरे संसार को देखती है, लेकिन किसी में भी ये जमती नहीं, किसी में भी ये फंसती नहीं। आप फूलों को भी उसी नजर से देखते हैं, आप मिट्टी को भी उसी नजर से देखते हैं, जल को भी उसी नजर से देखते हैं, माता को भी उसी नजर से देखते हैं, बहन को भी उसी नजर से देखते हैं और प्रेमिका को भी उसी नजर से देखते हैं। लेकिन ये दृष्टि यही रहती है, लेकिन आपके जो अंदर के भाव हैं वो बदलते हैं। तो साथियों, आपकी दृष्टि सम होनी चाहिए। आप जो हैं सबको उसके आदर के अनुसार देखिए और ऊंचे का, नीचे का, भरे का, भले का, बुरे का भेद को आप खत्म कर दीजिए। ये इसके ज्ञान चक्षु, ज्ञान इंद्रिय जो है, इसका प्रतीक है। मित्रों, मैं आशा करता हूं कि आप इस चीज को ग्रहण कर पा रहे होंगे। इसके बाद साथियों, इसकी जो पंखुड़ी है वो दस है। इसकी जो पंखुड़ी है वो दस है। ये किसका प्रतीक है साथियों? ये हमारी दसों इंद्रियों का प्रतीक है। जैसे मैंने यहां पे दिखाया कि देखिए, इसके चारों तरफ हमारी जो सिराएं जा रही हैं, ये जो हमारे मणिपुर चक्र से चारों तरफ जो ये हमारी सिराएं जा रही हैं, ये सिराएं हमारे दसों इंद्रियों को कवर करती हैं। हमारे गुदा मार्ग की जो दो इंद्रियां हैं, हमारे नासिका है, हमारी आंखें हैं, हमारे कान हैं, हमारी जीवा है, स्पर्श इंद्री है। हमारे जितने भी जो दसों इंद्रियां हैं उन सब का पोषण इसी से होता है, इसलिए इसकी दस पंखुड़ियां हैं। साथियों, जब ध्यान के द्वारा आप, आप यहां पे आते हैं तो आपको आपका जो हृदय कमल है, वो आपके जो हृदय पटल है, हृदय कमल के अंदर आपको एहसास होने लगता है कि भाई आपके अंदर एक, एक ऊष्मा जागृत हो रही है और उसका संचार हो रहा है। साथियों, अब मैं यहां पे बात करूंगा कि वास्तव में चक्र हैं क्या। कल पहले भी वीडियो में मैंने यही बोला था कि चक्र जो है, ये, ये मैंने आपको इसका पूरा रूप बता दिया। इसका जो हमारा नाद उत्पन्न होता है वो हमारे नाभि से ही होता है, क्योंकि स्थान हमारा केंद्र जो है हमारा नाभि है और नाभि में वायु का भी स्थान माना गया है। साथियों, जो हमारा नाद उत्पन्न होता है, जो हमें, जो हमारे कानों के अंदर हमेशा एक आवाज आती रहती है, एक आवाज सुनाई देती रहती है, तो वो जो नाद है वो हमारा इस नाभि से ही उत्पन्न होता है, नाभि केंद्र से ही उत्पन्न होता है। मित्रों, ये है क्या, ये चक्र है क्या? तो बार बार मैं यही कहता हूं, ये जो चक्र हैं ये हमारे इसके जितने भी हमारी नसों के गुच्छे हैं, जो हमारे शरीर के अंदर बहत्तर हजार नाड़ियां जो कही गई है, वो बहत्तर हजार नाड़ियां की क्रॉसिंग है। जैसे आपका रेलवे क्रॉसिंग होती है, जंक्शन होते हैं, आपने देखा होगा रेलवे के जंक्शन होते हैं, तो रेलवे जो क्रॉसिंग होती है जैसे पटरियों से ऊपर, ऐसे आपकी सिराएं यहाँ से क्रॉस करती हैं आपकी बॉडी को। और यहाँ पे ईड़ा पिंगला सुषुम्ना, ईड़ा पिंगला सुषुम्ना जो है, सुषुम्ना के बीच से होते हुए कुंडलिनी आपकी इसको, इनको भेदती हुई ऊपर जाती है, इसलिए हम चक्रों को कहते हैं। साथियों, चक्रों में जो लोग आंखें बंद करके बैठेंगे तो उनको प्रकाश दिखेगा, अंधकार दिखेगा, पता नहीं क्या क्या दिखेगा, अपनी अपनी भावनाओं में वो बहते जाएंगे। लेकिन ध्यान करने का जो सही मार्ग है, ध्यान करने का सही मार्ग है सांभवी मुद्रा। आप सांभवी मुद्रा में अगर आप जाते हैं, ये शांभवी, ये शांभवी मुद्रा जो है, इसमें आपको ध्यान करना चाहिए। शांभवी मुद्रा से आप ध्यान करेंगे तो आप कभी ये लाल पीले काले देखेंगे नहीं। जब आपका जैसे जैसे आपका वीर्य ऊपर चढ़ता जाएगा, वो उद्रवगामी होगा, वो उद्रव रेता होगा, आपका रेतस जब उद्रवगामी होगा, ऐसे ऐसे आप इसमें कामयाब होते जाएंगे, ऐसे ऐसे आपकी शक्ति ऊपर की ओर जाती जाएगी और आप इन चक्रों को भेदते जाएंगे। इतनी सी बात है, इससे ज्यादा और इस ध्यान मार्ग का कोई मुझे लगता नहीं है। जब तक आप का वीर्य नीचे बह रहा है, आपकी टंकी खुली हुई है, जब तक आप कुछ कर नहीं सकते, जो आपको करवा दे तो मैं वो बातें तो मार सकता है, वो अपनी जीवा की चंचलता से तो खा सकता है, लेकिन वो कुछ कर नहीं सकता। अगर आपका वीर्य, आपका ब्रह्मचर्य स्थिर नहीं है, आप कुछ भी साधना मार्ग में एक इंच भी आगे बढ़ नहीं सकते। ये मेरा वादा है, ये मेरा दावा है। अगर कोई साधना, कोई गृहस्थी भोगते भोगते बगैर ब्रह्मचर्य के पालन के और योग में कामयाब हो जाए, तो हम जिंदगी भर आपको अभी अपनी सूरत नहीं दिखाएंगे, यूट्यूब से एकदम से हट जाएंगे और साधना मार्ग से भी हट जाएंगे और उसी के आगे नतमस्तक होंगे। जो व्यक्ति संभोग करते करते और इन अपनी शक्ति को, अपने वीर्य को ब्रह्मरंध्र में लेके चला जाए, अपने सहस्रार में लेके चला जाए, हम उसके जीवन भर के लिए उसके शिष्य हो जाएंगे। साथियों, ये सब मिथक है, इन सबको छोड़ दीजिए। अगर आपको परमात्मा ने संतान की प्राप्ति दे दी है, संतान आपको परमात्मा ने दे दी है, तो फिर आप अपने ब्रह्मचर्य का पालन करिए और अपने लाइफ पार्टनर से बात करिए, अपनी पत्नी से बात करिए और उनको इसके नफे के नुकसान के बारे में, इसके आपके इससे क्या मिलने वाला है, आपको आपके जीवन से सदा के लिए दुख चले जाएंगे, सदा के लिए आपके घर में खुशहाली होगी। क्यों? जब आप अपने घर में अच्छे से काम करेंगे, निरोग होंगे, बीमार होंगे नहीं, तो आपके घर में धन धान्य खुद बढ़ता चला जाएगा। मैं फिर से कहता हूं, साधना के समय साधना करिए, काम के समय काम करिए। साधना ये नहीं कहती तू 24 घंटे मेरे अंदर बैठा रहे। आप एक नियम बनाइए कि मैंने इतने बजे से इतने बजे तक अपनी साधना में बैठना है, अपने ब्रह्मचर्य का पालन करिए और 24 घंटे जब भी आपके पास में आपको याद आए तो इस ब्रह्मरंध्र यहां से अपने मूलाधार से लेके और सहस्रार तक, यानी अपने रीढ़ में गमन करिए, अपने रीढ़ का ध्यान करते रहिए सारा दिन। जब भी आप, आपको याद आए।
<coughs> सॉरी, जब भी आपको याद आए तभी तुरंत इस रीढ़ में गमन कर जाओ, तुरंत इस रीढ़ में पहुंच जाओ। आप देखेंगे कुछ ही समय में, मात्र 40 दिन के अंदर अंदर आपके शरीर के अंदर, आपके मन के अंदर, आपकी जिंदगी में बदलाव होने लग जाएंगे। ये मेरा आपसे वादा है। अगर ऐसा ना हो तो आप मुझे कहना, तब मुझे कमेंट में बोलो बाबा जी आपने गलत बोला था। जो भी है तुम्हारे इस रीढ़ में है, सब चक्र, ये वो जितना भी जो भी है, सभी मुद्राएं, सब कुछ इस रीढ़ में समाई हुई है। आपको इस रीढ़ में जाना है। अगर आप ब्रह्मचर्य का पालन नहीं करते, आप अपने मन के ऊपर कंट्रोल नहीं करते, अपने अंदर संयम नहीं करते, तो साथियों आपको कुछ मिलना जुलना है नहीं। इस साधना को बिल्कुल छोड़ दीजिए, इसकी ओर मुड़ के भी मत देखिए, क्योंकि देखा देखी करे जोग छीने काया बढ़े रोग। देखा देखी करे जोग छीने काया बढ़े रोग। आपकी अगर आप देखा देखी चलेंगे और अनमने मन से जाएंगे, इसमें मन लगा के नहीं जाएंगे, आपकी काया का नाश होता रहेगा, रोग बढ़ते रहेंगे, दवाइयों से भी ठीक होंगे नहीं। साथियों, एक पूर्ण गुरु आपको मिलना चाहिए, एक पूर्ण गुरु आपके इसमें होना चाहिए। आप जिसके सानिध्य में काम करते हो, अपने गुरु का पहचान करिए, आपके गुरु आपको इस मार्ग पर ले जा रहे हैं कि नहीं ले जा रहे, वो इस लायक हैं कि नहीं है। अपने गुरु के विषय में जानबूझ के बहुत सोच समझ के अपना गुरु धारण करिए, और जिस गुरु को यह मार्ग नहीं आता बिल्कुल उसको छोड़ दीजिए, उनसे उनको प्रणाम करिए, भगवान हमने जो आपकी सेवा करी या हमें आपने जो दिया उसके लिए धन्यवाद। लेकिन मुझे इसका मतलब ये नहीं एक गुरु ने आपको मंत्र दे दिया जीवन भर आप उसी को ढोएंगे। जब तक जब तक आपको अपने मर्जी का मार्ग, आपके कल्याण का मार्ग ना मिले, जब तक आप किसी को ढोइए मत, कोई भी हो। साथियों, मुझे लगता है आज इस पे काफ़ी लंबी वीडियो हो गई है, क्षमा चाहूँगा आपने इतना कीमती समय दिया। और अगर आपको लगा, आपको लगता हो कि मैंने आपके सामने जो सत्य है, जो कटु सत्य है वो ही रखा है, तो आप इसको धारण करिए और इसमें आगे बढ़िए। इस योग परिवार में औरों को भी जोड़िए, खुद भी जुड़िए। और इस धारा में जो ये ज्ञान की गंगा है, ज्ञान की जो धारा है, इसमें जो योग की धारा है, योग क्या है? ज्ञान। योग की धारा में आप बहते जाइए और मुझे आशा है कि आप औरों को भी इस धारा से जोड़ेंगे और इसके भागीदार बनेंगे और इस।